हेलो एवरीवन, मैं संजय कुमार एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं you TET Gyan के यूट्यूब चैनल पर। ये हमारी दूसरी क्लास है इंग्लिश पेडागोजी की। पिछले क्लास में हम लोगों ने figure of speech के बारे में पढ़ा था, उसके कुछ क्वेश्चंस भी हम लोगों ने डिस्कस किया था। कुछ figure of speech जो बहुत ज़्यादा प्रचलित है, जैसे कि सिमिली पढ़े थे हम लोगों ने, मेटाफर पढ़ा था, पर्सोनिफिकेशन पढ़ा था, और भी बहुत सारे पढ़े थे। आपको यदि ये जानना है कौन कौन सा figure of speech पढ़े तो आप मेरी पहली वीडियो को देख सकते हैं। आज हम दूसरी वीडियो के साथ आप लोगों के साथ जुड़े हैं। आज भी हमारी पहली जो क्लास है वो figure of speech की ही है। कुछ figure of speech रह गए थे, उसे हम लोग आज डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। तो बिना समय बर्बाद किए चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। आज का जो हमारा figure of speech है वो है आयरनी। यदि मैं बोलूं कि एक छोटी सी भाषा में कि आयरनी क्या होता है, आयरनी आप कह सकते हैं कि एक मिसमैच स्टेटमेंट होता है जो आप उम्मीद कर रहे होते हैं और जो हो रहा होता है, उन दोनों के बीच में एक मिसमैच होता है, उसी के बारे में यहाँ आयरनी में पढ़ा जाता है। आप छोटी सी भाषा में आप कह सकते हैं कि एक विडंबना है। यहाँ पर आप यदि डेफिनेशन की बात करते हैं तो irony is a type of statement which has a double meaning. यहाँ पर आप कह सकते हैं कि इनका जो मीनिंग हो, दो तरह का मीनिंग होता है इस तरह के एग्जाम्पल्स में या स्टेटमेंट में। पहला जो होता है वो होता है आपका सरफेस मीनिंग, मतलब सरफेस मीनिंग का मतलब जो आप सामने से देख रहे हैं, जो उसका अर्थ निकल रहा है, एंड इनर मीनिंग जो उसका दूसरा मीनिंग होता है जो उसके अंदर छुपा हुआ होता है। The inner meaning is opposite to the surface meaning. आप ये बात जरूर समझेंगे कि इनर मीनिंग जो है, यानी जो उसकी आंतरिक मीनिंग है, जो उसके अंदर की मीनिंग है, उसके सरफेस मीनिंग जो आपको प्रतीत हो रहा है उसका ठीक अपोजिट है। And the intention of the speaker, और यदि आप कहें कि इंटेंशन ऑफ द स्पीकर यानी जो वो स्टेटमेंट बोल रहा है उसकी जो मंशा है, is to convey this inner meaning to you. आप कह सकते हैं कि उसका जो मंशा है, उसकी जो ख्वाहिश है, वो आप तक इनर मीनिंग पहुंचाना है, ना कि सरफेस मीनिंग। और छोटी सी भाषा में आप कह सकते हैं कि ये एक मिसमैच स्टेटमेंट होता है जो हम उम्मीद कर रहे होते हैं और जो हो रहा होता है, दोनों के बीच में एक मिसमैच, मिसमैच स्टेटमेंट होता है। गेट द एग्जाम्पल, जैसे मैंने आपको बोला the police station gets robbed. अब पुलिस स्टेशन में डाका पड़ जाता है। आप देखिए पुलिस स्टेशन में डाका पड़ना, पुलिस किसके लिए होती है? पुलिस जो होती है डकैती वगैरह को रोकने के लिए होता है, चोरी को रोकने के लिए होते हैं। और यदि पुलिस स्टेशन में ही चोरी हो जाए और पुलिस स्टेशन में ही एक डकैती हो जाए तो इससे बड़ी विडंबना क्या होगी, इससे बड़ी आयरनी क्या होगी। यानी जो स्टेटमेंट है वो दोनों स्टेटमेंट एक दूसरे से मैच नहीं कर रहा है, यानी सरफेस मीनिंग उसका अलग हो रहा है और इनर मीनिंग अलग हो जाए। आगे चलते हैं। A traffic cop gets his licence suspended because of unpaid parking tickets. कि एक ट्रैफिक पुलिस है, एक ट्रैफिक पुलिस है, गेट्स हिज लाइसेंस सस्पेंडेड, उसका लाइसेंस सस्पेंड हो जाता है because of unpaid parking tickets. किस लिए भाई उसका टिकट कट जा रहा है, उसका चालान कट रहा है, अनपेड टिकट काटना। अब बताइए चालान कौन काटता है? चालान तो ट्रैफिक पुलिस ही लोग काटते हैं, लेकिन यदि ट्रैफिक पुलिस का ही चालान कट जाए तो इससे बड़ी विडंबना और क्या होगी। आगे देखिए, a pilot has a fear of heights. एक पायलट है जिनको ऊंचाई से डर लगता है, तो ये भी एक आयरनी का एग्जाम्पल है। A member of PETA wears leather shoes. PETA क्या होता है? जानवरों के संरक्षण के लिए बनाया गया एक डिपार्टमेंट होता है। तो a member of PETA, member किसका है? मेंबर देखिए, मेंबर ऑफ पीटा है, यानी मेंबर जो है वो पीटा का है, और पहनता क्या है? वियर्स लेदर शूज, यानी वो चमड़े का जूता पहनता है। एकदम पूरी तरह से स्टेटमेंट एक दूसरे के अपोजिट हो रहा है, सरफेस और इनर मैच नहीं कर रहा है, एकदम मिसमैच स्टेटमेंट है। It's quite impossible. The teacher fails the test. अब टीचर जो है, गुरुजी हैं, मास्टर है किसी चीज का, वो उसी में फेल हो जा रहा है तो विडंबना है। A man who needs medical assistance, एक इंसान जिसको मेडिकल असिस्टेंस की आवश्यकता है, is run over by the ambulance, वो एम्बुलेंस के द्वारा उसे कुचल दिया जाता है। अब देखिए एक मिसमैच, मिसमैच स्टेटमेंट है, यानी इट्स क्वाइट इम्पॉसिबल। एक इंसान जिसको मेडिकल असिस्टेंस की आवश्यकता है, एक मेडिकल सहायता की जरूरत है, और उसे कुचल दिया जाता है एम्बुलेंस से, तो ये भी क्या है, एक प्रकार से आयरनी का एग्जाम्पल है। ये सारे छोटी सी भाषा में आप ये समझ सकते हैं, ये एक विडंबना होता है, एक मिसमैच स्टेटमेंट होता है, जो स्टेटमेंट हम एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं और जो स्टेटमेंट अकर हो रहा होता है, दोनों के बीच में एक मिसमैच दिखाई देता है, उसे ही हम लोग आयरनी कहते हैं। ठीक है ना। चलिए हम आप आए अगले पड़ाव की ओर चलते हैं, अगले figure of speech की ओर चलते हैं। अगला figure of speech जो है वो एपिग्राम है। देखिए सारे figure of speech के बारे में एक छोटी-छोटी बात अलग से आपको जरूर बता दूंगा। ये तो एक ऐसी figure of speech है, सारे figure of speech ऐसे होते हैं जिनकी परिभाषा इतनी बड़ी-बड़ी याद रख पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, इसलिए शॉर्टकट तरीका अपनाना बहुत जरूरी है। हम दोनों देख लेंगे। एपिग्राम क्या है? Epigram is a rhetorical device. मैं तो आपको पहले ही बता रखा हूं कि figure of speech को रेटोरिकल डिवाइस के नाम से जानते हैं। ये एक figure of speech that is a memorable, जो क्या होता है एक तरीके से मेमोरेबल होता है, बड़ा यादगार होता है, ब्रीफ होता है, थोड़ा छोटा होता है, इंटरेस्टिंग होता है, सरप्राइजिंग होता है, सेट्रिकल होता है, सेट्रिकल स्टेटमेंट होता है। Only a few words convey a lot of sense and statement is witty.
कहने का मतलब यह है कि figure of speech का जो एपिग्राम पार्ट है वो क्या होता है, बहुत ही छोटा स्टेटमेंट होता है, किसी के द्वारा कही गई कोई, अ, सोशल स्टेटमेंट होता है जो बहुत ही ज़्यादा मेमोरेबल हो जाए, छोटा है, इंटरेस्टिंग है, सरप्राइजिंग है, सैटरिकल स्टेटमेंट है, और आप कह सकते हैं छोटा सा ही स्टेटमेंट होता है और बहुत बड़ी-बड़ी बातें उससे निकल के बाहर आती है, एकदम हाजिर जवाब जैसा है, only the statement is completely witty. तो याद रखेंगे, आप किसी, आप कह सकते हैं, क्या कहें भाई कि छोटी सी कोई स्टेटमेंट है जो बहुत ही अपने आप में ताकतवर है, सोशली बहुत ज़्यादा प्रभावित है, इंटरेस्टिंग है, लोगों के जीवन में बहुत बड़ा रोल योगदान कर रहा हो, ऐसे स्टेटमेंट होते हैं, उसे ही हम लोग एपिग्राम कहते हैं। जैसे मदर टेरेसा ने कहा था कि live simply so that others may live simply, एकदम साधारण जिंदगी जिए ताकि दूसरे लोग भी एक साधारण जिंदगी जी सके। तो ये भी क्या है, एक एपिग्राम एक स्टेटमेंट है, सोशली बेनिफिशियल स्टेटमेंट है। Study serve for the delight and for ornament and the ability, ये भी क्या study serve for the delight, delight के लिए काम करता है, एंड ऑर्नामेंट एंड एबिलिटी, ये आपके, ये भी एपिग्राम का स्टेटमेंट है। If we do not end the war, war will end us, कहते हैं यदि हम युद्ध नहीं खत्म करेंगे तो युद्ध हमें खत्म कर देगा। एक देखिए सोशल स्टेटमेंट है, बेनिफिट, बेनिफिट मिलता है इस तरह के स्टेटमेंट से। It is better to light candle than curse the darkness, किसी को कोसने से बढ़िया है कि आप एक मोमबत्ती जला दे, एक लाइट जला दे। तो ये सब, सब किसके एग्जाम्पल देख रहे हैं, सब एक एपिग्राम का एग्जाम्पल है। किसी के द्वारा कोई भी स्टेटमेंट कहा जाता है वो एक एपिग्राम के अंतर्गत आता है, समझ गए ना। अभी यदि मैं बोलूं कि आंख के बदले आंख मांगोगे तो पूरी दुनिया अंधी हो जाएगी, eyes for eyes makes the whole world blind, the statement was said by mister Gandhi. तो वो भी क्या है, एक बढ़िया सा स्टेटमेंट दिया है, बहुत प्रभावित स्टेटमेंट है, तो वो सब एपिग्राम के अंतर्गत आता है, ठीक है ना, याद रखेंगे। हम लोग अपने अगले पड़ाव की ओर चलते हैं। सिनेकडकी, सिनेकडकी और इसके बाद जो आएंगे वो होंगे आपके मेटोनमी। सिनेकडकी और मेटोनमी बहुत ही प्रभावशाली figure of speech consider किए जाते हैं, तो आप सभी से गुजारिश करूंगा थोड़ा ध्यान से देखिएगा सिनेकडकी। बाकी मैं अपने तरीके से समझाऊंगा आपको जरूर। A synecdoche is a figure of speech, एक ऐसा figure of speech है in which a term for a part, एक पार्ट के लिए एक टर्म लिया जाता है, something refers to the whole, जो कि उसके संपूर्ण को संबोधित करता है, और वाइस वर्सा कह सकते हैं whole to a part Whole to a part and part to a whole कह सकते हैं, whole to a part and part to a whole. मैंने यहां लिख दिया है कि द होल ऑफ समथिंग और वाइस वर्सा, यानी ठीक वैसे ही है पार्ट के लिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल हम एक छोटा सा ऐसा आपको एक पॉइंट बना के देते हैं, this is, this is a circle, ये एक सर्कल है। इस सर्कल के अंतर्गत बहुत सारे पॉइंट हो सकते हैं। मान के चलिए वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है, सिक्स है, सेवन है, बहुत सारे एलिमेंट हो सकते हैं, बहुत सारे पॉइंट हैं उसके अंतर्गत। अब इन सर्कल को संबोधित करने के लिए इसी में का मौजूद कोई एलिमेंट आप लेते हैं, जैसे मान लीजिए हमने पूरे सर्कल का नाम सेवन रख दिया, सेवन बोलने से ये सर्कल का अंदर का जितना भी पॉइंट है वो सब काउंट हो जा रहा है, तो ये सिनेकडकी का एग्जाम्पल हो जाता है, whole to a part and part to a whole. जैसे देखिए एग्जाम्पल देखते हैं, check out many my new wheels, check out my new wheels. अब व्हील्स को यहां पर क्या रेफर कर रहा है, कार को रेफर कर रहा है, यानी हम व्हील्स किसके लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, व्हील्स हम कार के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। अब देखिए व्हील्स किसके हिस्से में अंतर्गत आता है, वो कार के अंदर मौजूद है, यानी व्हील्स के जरिए हम कार को संबोधित कर रहे हैं, तो ये सिनेकडकी है, यानी एक पार्ट का इस्तेमाल करके, एक एलिमेंट का इस्तेमाल करके उसके संपूर्ण को संबोधित करने का तरीका सिनेकडकी कहलाता है। अब जैसे हायर्ड हैंड्स, हम किसके लिए यूज करते हैं, वर्कर्स के लिए, वर्कर्स हायर हैंड्स के लिए यूज किया। बूट्स, बूट से हम क्या संबोधित कर रहे हैं, सोल्जर्स। अब सोल्जर्स के बॉडी के अंतर्गत एक बॉडी में जब वो पोशाक में रहते हैं तो उनके, उनके पास एक बूट्स होता है, एक स्पेशल टाइप का बूट्स होता है, और बूट्स को इसका इस्तेमाल करके हम किसका संबोधन कर रहे हैं, सोल्जर्स का संबोधन कर रहे हैं, तो ये एक सिनेकडकी है। ग्लासेस आई बियर के लिए यूज कर रहे हैं, यानी कह सकते हैं कि सिनेकडकी का मतलब है whole to a part, a part to a whole, यानी उसके अंदर का मौजूद एक एलिमेंट ले लेते हैं हम और उस एलिमेंट का संबोधन जो है पूरे संपूर्ण के साथ है। इसीलिए जब कभी एग्जाम में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कौन सा figure of speech है जो whole to a part and part to a whole को संबोधित करता है, तो वो सिनेकडकी है, वो सिनेकडकी का इस्तेमाल कर रहा होता है, ठीक है ना। तो ये है। अब आप इसको थोड़ा सा देखेंगे आगे, हम अगला चैप्टर देखते हैं, मेटोनमी देख लिए, फिर उसके बाद हम दोनों को तुलना कर लेंगे आपस में। Here it is written, it is, uh, it is easy to confuse between synecdoche and metonymy. Metonymy और synecdoche के बीच में the students get some confusion, कभी-कभी वो उनको confusion हो जाती है। Because कारण क्या है भाई, because कारण क्या है, they both, दोनों ही use a word phrase to represent something else, दोनों ही एक शब्द का प्रयोग करके कुछ रिप्रेजेंट करने की कोशिश करते हैं। यहां पर अब देखिए, a synecdoche takes an element of a word, कह रहा है सिनेकडकी जो है वो एन उस वर्ड का एलिमेंट ले लेता है, an element of a word और फ्रेज, या फ्रेज और उस वर्ड का एलिमेंट ले लेता है, and uses it to refer to the whole, और वो उसका इस्तेमाल किसके लिए कर रहा होता है, संपूर्ण को संबोधित करने के लिए, यानी वो एलिमेंट उसी में है, वो एलिमेंट उसी का ही है। जबकि while a metonymy replace the word of phrase entirely with a related concept, जबकि मेटोनमी में क्या होता है कि वो एक रिलेटेड वर्ड ले लेता है जो उसका एलिमेंट नहीं है, लेकिन फिर भी वो उसी को संपूर्ण रूप से संबोधित कर रहा है, बशर्ते वो उसका एलिमेंट नहीं है। तो बस सिंपल सी बात है कि अब इस सर्कल को संबोधित करने के लिए कोई नया वर्ड ले लेते हैं, कुछ नया वर्ड ले लेते हैं जो इसके एलिमेंट के अंतर्गत नहीं है। अब जैसे एग्जांपल है एक दो तीन चार पांच, अब ये एक पॉइंट है, एलिमेंट है, अब इन सब में से किसी को नहीं रखा मैंने, मैंने इसका नाम रख दिया श्याम, हमने इसका नाम रख दिया श्याम, तो ये क्या हो गया आपका मेटोनमी हो गया। कह सकते हैं कि छोटी सी भाषा में सब्स्टिट्यूशन, एक सब्स्टिट्यूट नाम लेना, एक दूसरा नाम ले लेना, दोनों ही एक दूसरे को संबोधित कर रहा है, तो वो मेटोनमी का संबोधन कहलाता है। जैसे मैंने कहा let's take my new ride, अब राइड वर्ड जो है वो किसके लिए यूज किया गया है, कार के लिए यूज किया गया है। तो कार और राइड का एलिमेंट एक दूसरे से मैच नहीं करता है, लेकिन हम राइड का मतलब भी कार होता है, इसलिए मेटोनमी है, यानी कार का एक दूसरा नाम दिया गया है। लेकिन यदि हम कार को व्हील्स कहते हैं तो वो सिनेकडकी है, लेकिन कार को यदि हम राइड का नाम देते हैं, आप कभी कार वगैरह बुक करिए आप ओला पे, तो वो लिखा आता है कि your ride is on the way, तो वो ride is on the way का मतलब है कि आपकी कार रास्ते में है। तो यहां पर देखिए इसने मेटोनमी का इस्तेमाल किया है। The pen is mightier than the sword, ये कई बार पेपर में आ चुका है। अब यहां पर पेन का मतलब क्या है, पढ़े लिखे लोग, जो इनके पास ज्ञान है, शिक्षित लोग हैं। Then sword का मतलब वहां पर जो हिंसक, हिंसक लोग होते हैं। तो देखिए एक, एक नाम ही दे दिया, अलग नाम दिया है, इसलिए ये भी मेटोनमी का एग्जाम्पल है। Let me give you hand, आ जाओ मैं आपको सहायता करना, सहायता करने के लिए उन्होंने एक वर्ड लिया है हैंड, ठीक है ना, एक सहायता करने का वर्ड है जिसका इससे लेना देना नहीं है। It seems like people will do whatever Hollywood says. अब जैसे जब कभी भी हम हॉलीवुड कहते हैं, जब कभी भी हम बॉलीवुड कहते हैं, तो हम समझ जाते हैं। यदि हम कहते हैं हिंदी जगत, फिल्म जगत, तो हिंदी फिल्म जगत को हम लोग बॉलीवुड के नाम से संबोधित करते हैं। अब बॉलीवुड का फिल्म जगत का एक दूसरे से कोई संबोधन नहीं है, एक दूसरे से कोई रिलेशन नहीं है, लेकिन जब हम बॉलीवुड कहते हैं तो संपूर्ण फिल्म जगत यानी हिंदी फिल्म जगत का संबोधन हो जाता है। उसी तरह से हॉलीवुड यदि हम कहते हैं तो हॉलीवुड का मतलब हम समझ जाते हैं विदेशी फिल्म समूह जगत। तो ये हॉलीवुड जो है विदेशी फिल्मों के जगह पर एक सब्स्टिट्यूट नाम लिया गया है, इसलिए ये भी मेटोनमी का एग्जाम्पल। जरा गौर से समझिएगा, सिनेकडकी में क्या होता है कि हम उसी का एक पार्ट लेकर के उसका एग्जाम्पल शो करते हैं, जबकि मेटोनमी में हम क्या करते हैं, कोई दूसरा सब्स्टिट्यूट वर्ड लेकर के उसका संबोधन करते हैं। गेट नेक्स्ट एग्जांपल में आते हैं, the team needs some new blood, new blood. अब यहां पर ये न्यू ब्लड का क्या मतलब है भाई? न्यू ब्लड का मतलब है कि नए नए टैलेंट के लोग, तो यहां पर ब्लड को टैलेंट से जोड़ के दिखाया है। White House for the US president के लिए यूज किया गया, टंग को टंग को लैंग्वेज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो देखिए एक दूसरे का कोई लेना देना नहीं है, टंग का लैंग्वेज से क्या लेना देना है, लैंग्वेज तो लिख के भी दिखाते हैं, उसमें टंग की कोई जरूरत नहीं होती है। तो देखिए एक सब्स्टिट्यूट नाम लिया गया, यानी दोनों एक दूसरे का सिनोनियम कह सकते हैं आप। ये अब एक छोटी सी बात ये भी याद रखिए कि सिनोनियम वर्ड यूज कर देता है, वो उसका पर्यायवाची शब्द यूज कर देता है, उसका डबल वर्ड यूज करता है, दूसरा शब्द यूज कर देता है मेटोनमी के अंतर्गत। और दोनों याद रखिएगा, सिनेकडकी और मेटोनमी जो है वो बेस्ड ऑन एसोसिएशन होता है, यानी समिति, वो एक जगह पर एसोसिएट करता है, इसीलिए इसको बेस्ड ऑन एसोसिएशन कहा जाता है। आई होप आपको समझ में आया होगा सिनेकडकी और मेटोनमी। चलिए अब आगे आते हैं हम लोग ट्रांसफर्ड एपिथेट। अब इसके बारे में समझिए, ट्रांसफर्ड एपिथेट की बात करते हैं तो ट्रांसफर्ड एपिथेट को हम लोग हाई प्लेस के नाम से भी जानते हैं। पहले आप दूसरा नाम भी याद रखें, कभी-कभी क्या होता है एग्जाम में वो ऑप्शन देता ही नहीं है, वो ऑप्शन हटा देता है, यानी ट्रांसफर एपिथेट की जगह हाई प्लेस का नाम दे दिया जाता है, हाइपरबोली का नाम एग्जरेशंस का नाम दे दिया जाता है, ऐसे कुछ बदलाव कर दिए जाते हैं। तो प्लीज आप थोड़ा ध्यान रखेंगे। फिलहाल आते हैं, it is a figure of speech. ये एक ऐसा figure of speech है इन विच एन एपिथेट। पहली बात तो ये जान कि एपिथेट होता क्या, एपिथेट होता है एडजेक्टिव। एपिथेट का मतलब होता है एडजेक्टिव, यानी उस परिभाषा से क्या पता चला, ट्रांसफर्ड एपिथेट यानी उसके एडजेक्टिव का ट्रांसफर होना, एक दूसरे स्थान से दूसरे स्थान में जाना। तो लिखा हुआ है it is a figure of speech in which an epithet is transferred or attached to a word within which is associated instead of word to which it really belongs. या in other word, the position of an adjective is transferred so it qualifies not the right noun but some other noun. ठीक है ना, कह सकते हैं यह कह रहा है कि जो अब हम छोटी सी बात यहां पर देते हैं, यदि हम कहें आपसे कि एडजेक्टिव है तो एडजेक्टिव एक शब्द होता है जो किसी नाउन की विशेषता को बतलाता है। संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बतलाने वाले शब्द को हम लोग एडजेक्टिव कहते हैं। सुंदर, ईमानदार, बेईमान, इस सब क्या है, एक एडजेक्टिव शब्द है। और अमूमन ऐसा माना जाता है कि एडजेक्टिव के बगल में नाउन का प्रयोग हमेशा होता है, यानी एडजेक्टिव प्लस नाउन जरूर आते हैं। यानी जब भी हम जैसे सुंदर लड़का, चालाक राजा, ईमानदार लड़का, ऐसे शब्दों का प्रयोग करते हैं।
तो मान लीजिए कि सेंटेंस की बनावट कुछ इस प्रकार है, तो ये जो एडजेक्टिव होता है वो अपने इस अमूमन हमेशा अपने बगल वाले नाउन को ही क्वालिफाई करता हो। जैसे मैंने कहा राम इज गुड बॉय, तो ये गुड जो है वो बॉय को ही एम्फेसाइज कर रहा होता है और बॉय के लिए ही यूज किया गया है। यदि मैंने बोला कि Ram is a clever teacher, तो ये क्लेवर वर्ड जो है वो टीचर के लिए ही इस्तेमाल किया गया है, यानी वो क्वालिफाई उसी को कर रहा होगा। लेकिन ट्रांसफर एपिथेट में क्या होगा, जब ये एडजेक्टिव इस नाउन को क्वालिफाई न करके इसके आसपास कोई बैठा हुआ नाउन है जो इधर उधर है कहीं पर, उसको क्वालिफाई करना शुरू कर देता है, तो ये कहला जाता है ट्रांसफर एपिथेट। तभी तो यहां लिखा हुआ है कि छोटी सी भाषा में the position of an adjective is transferred, यानी जो पोजीशन ऑफ एडजेक्टिव है वो पूरी तरह से क्या हो जाता है, ट्रांसफर हो जाता है। So it qualifies not the right noun, ये किस उस राइट नाउन जो उसके right, सही नाउन है उसको क्वालिफाई नहीं करता है, but some other noun replaced near it, जो, जो प्लेस्ड है आप, आ, आ, नजदीक में कहीं पर प्लेस है उसको ये क्वालिफाई कर लेता है। समझ गए ना। आते हैं एग्जाम्पल देखते हैं, he passed a restless night. देखिए रेस्टलेस क्या है, एक एपिथेट है। रेस्टलेस क्या है, एपिथेट है। अब है और यहां पर, यहां पर जो नाइट है वो उसका नाउन है। तो he passed a restless night, he passed a restless night. अब आप बताइए क्या रा, रा, रातें बेचैन थी, यानी रातें रेस्टलेस थी या वह था? तो जाहिर सी बात है कि ये वह था, इसलिए ये एक ट्रांसफर एपिथेट का एग्जाम्पल है। अब he laid sobbing on his sleepless pillow. अब स्लीपलेस पिलो तो नहीं है, पिलो तो स्लीपलेस नहीं है, स्लीपलेस कौन है, ही, इसलिए ये भी ट्रांसफर एपिथेट का एग्जाम्पल है। I pointed an angry finger at you, मैंने एंग्री फिंगर, अब बताइए फिंगर तो एंग्री होगा नहीं है, ये अलग बात है कि इसके बगल में ये नाउन है, लेकिन ये एडजेक्टिव होने के कारण अपना ये क्वालिफाई आई को कर रहा है, यानी गुस्से में आई है। I lighted a thoughtful cigarette, thoughtful cigarette ये एडजेक्टिव है, ये इसका सिगरेट है, तो मैंने सिगरेट जलाया, थॉटफुल तो मैं ही रहता हूं ना। तो आप देख सकते हैं कि ये छोटी सी बात है कि ट्रांसफर एपिथेट वो होते हैं जो अपने नजदीक के नाउन, अपने बगल के नाउन को क्वालिफाई ना करके अपने आसपास मौजूद किसी दूसरे नाउन को क्वालिफाई करना कर, करने लग जाता है, तो वो कहलाता है ट्रांसफर एपिथेट। आपके सामने एग्जाम्पल्स है, ठीक है ना। कोशिश करेंगे एक बार मैं इसको, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट पड़ाव की ओर, ठीक है ना।
लाइटोटस, लाइटोटस एक ऐसा figure of speech है जो नकारात्मक शब्दों के साथ आपके सामने प्रस्तुत किया जाता है, समझे ना। इसलिए यहां लिखा हुआ है it is a figure of speech, ये एक ऐसा figure of speech and form of understatement in which a statement is expressed ironically by negative its contrary. मतलब ये नेगेटिव फॉर्म में आप कह सकते हैं कि इसके एग्जाम्पल में नो और नॉट का एग्जाम्पल ले लिया जाता है, उसे हम लोग कहते हैं लाइटोटस। तो ये लाइटोटस की एक अनोखी पहचान है, वो क्या है कि उस सेंटेंस में नो और नॉट का इस्तेमाल किया जा सकता है। जैसे आप सिमिली में कैसे पहचान लेते हैं कि उसमें एज होता है, लाइक होता है, एज एज होता है, उसी तरह से आप लाइटोटस में भी पहचान लेंगे कि नो और नॉट इसकी पहचान होती है। यानी पॉजिटिव स्टेटमेंट को नेगेटिव स्टेटमेंट बना करके आपके सामने प्रस्तुत किया जाता है। लेट्स एग्जाम्पल देखते हैं। He is not the friendliest person, वो फ्रेंडलीएस्ट पर्सन नहीं है, इसमें नॉट का प्रयोग किया गया है। तीसरे नंबर एग्जाम्पल में देखिए, I am from no mean city, मैं कोई ऐरे गहरे शहर से नहीं हूं। ये एग्जाम्पल सीटेट में आ रखा है, सीटेट में माफ कीजिएगा सीटेट में नहीं है, डीएसएसबी के एग्जाम में आया था। तो मैं कोई ऐरे गहरे शहर से नहीं हूं। It was not a terrible trip, not का प्रयोग किया गया है। तो आप जब ऑप्शन आपको मिलेगा तो आप आसानी से इसको पहचान लेंगे कि अरे इसमें तो नो और नॉट का प्रयोग किया गया है। देखिए मैं पहले की क्लास में आपको पहले ही बता चुका हूं कि जब कभी भी figure of speech के सवाल आपसे पूछे जाते हैं तो आप प्लीज उसके चार ऑप्शन पे फोकस कीजिए। वो चार ऑप्शन ही आपको मदद देगा, आप चाहे कितना भी figure of speech क्यों ना पढ़ ले, आप सिर्फ उन मौजूदा चार figure of speech की परिभाषा आपके उस दिमाग में आना चाहिए उस समय, आप आसानी से आंसर निकाल सकते हैं। जैसे लाइटोटस का मतलब आप समझिए कि एक नेगेटिव स्टेटमेंट होता है, समझे ना, जिसमें नो और नॉट प्रयोग करके आपके सामने प्रस्तुत किया जाता है, तो ये आपका लाइटोटस हो जाता है। आगे चलते हैं हम लोग, अगला है क्लाइमेक्स। देखिए जैसे पहली क्लास हुई थी, आप लोग प्लीज़ यदि आप ये वीडियो दोबारा देख रहे हैं, इस वीडियो को आप देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरी पहले वाली वीडियो को देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। मैंने आपको बताया था कि सो ये जो figure of speech होते हैं वो किसी चीज़ पर निर्भर करते हैं, जो किसी चीज़ पर निर्भर करते हैं, समझे ना। जैसा कि मैंने बताया था कि रिजेम्बलेंस के बेस्ड कौन-कौन होते हैं, तो रिजेम्बलेंस बेस्ड में जो होता है सिमिली होते हैं, मेटाफर होते हैं, पर्सोनिफिकेशन होते हैं, अपोस्ट्रॉफी होते हैं। ये जो सारे figure of speech होते हैं वो रिजेम्बलेंस बेस्ड होते हैं। ये मैं अपने पहली क्लास वीडियो में बता चुका हूं कि कौन-कौन सा figure of speech क्या-क्या बेस्ड होता है। अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि एसोसिएशन बेस्ड कौन से figure of speech होते हैं, तो एसोसिएशन बेस्ड जो figure of speech होते हैं वो सिनेकडकी होते हैं और मेटोनमी होते हैं। अब मैं आपको बता रहा हूं कि बताइए कि कंस्ट्रक्शन बेस्ड कौन सा होता है। कंस्ट्रक्शन बेस्ड जो है अभी हम लोग पढ़ रहे हैं क्लाइमेक्स, ये भी एक कंस्ट्रक्शन बेस्ड है, और इसके बाद आने वाला जो है वो एंटी क्लाइमेक्स है, वो भी आपका कंस्ट्रक्शन बेस्ड ही होता है। कोई आपसे पूछे कि कॉन्ट्रास्ट बेस्ड कौन सा होता है, तो कॉन्ट्रास्ट बेस्ड जो होता है वो एंटीथेसिस होता है, एपिग्राम होता है। तो ये मेरे पहले वीडियो में डिस्कस कर चुका हूं, ठीक है ना। अब क्लाइमेक्स क्या होता है? क्लाइमेक्स का मतलब होता है ऊपर की ओर चढ़ना और एंटी क्लाइमेक्स का मतलब होता है नीचे की ओर चढ़ना। तो यहां पर मैंने लिखा है कि इन दिस सेंस, इस सेंस में राइजेस स्टेप बाय स्टेप, जो राइजेस होते हैं यानी स्टेटमेंट जो होते हैं वो स्टेप बाय स्टेप लिए जाते हैं। What is more and more important, जो ज्यादा और जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो। The different ideas are arrange, देखिए सबसे प्यारा ढंग के, the different ideas are arrange, अलग अलग आइडियाज को अरेंज किया जाता है इन असेंडिंग ऑर्डर, बढ़ते क्रम में सजाया जाता है। ऑफ इंपॉर्टेंस, महत्वता के अनुसार, महत्व के अनुसार ये असेंडिंग ऑर्डर में स्टेटमेंट को सजा के लिखता है। आगे थोड़ी देर में यही देखेंगे एंटी क्लाइमेक्स में क्या होता है कि महत्व के अनुसार या डिसेंडिंग ऑर्डर में स्टेटमेंट को आपके सामने रखा जाता है, तो वो एंटी क्लाइमेक्स होगा। फिलहाल एग्जाम्पल देखेंगे। यहां देखिए लिखा हुआ he was abused, beaten and killed. अब जाहिर सी बात है पहले उसको गाली दी गई, फिर पीटा गया और फिर उसे मारा गया। पहले तो नहीं मारा जा सकता है, यदि यही स्टेटमेंट पहले दे देता तो फिर वो एंटी क्लाइमेक्स में आ जाता, लेकिन एक सीरीज में लिखा है, पहले अब्यूज्ड किया गया, फिर बिटन किया गया, फिर के लिए एक सीरीज में लिखा गया। She sobs, groans and cries, ये ग्रोन्स है, माफ कीजिएगा, ग्रोन्स है। शी सॉब्स, वो सॉब करती है, ससकती है, कराहती है, फिर चिल्लाती है। I came, I saw, I conquered. देख रहे हैं एक सीरीज में स्टेटमेंट को लिखा गया है। If you think that's bad, यदि आपको लगता है वो बुरा है, गेट्स वर्स, वो और बुरा हो जाता है, बुरा है तो और बुरा हो जाता है। Let a man acknowledge his obligation to himself, his family, his country and his God. Statement को क्या कर रहा है, असेंडिंग ऑर्डर में वो उसे सजा के लिखने की कोशिश कर रहा है या बता रहा है। Since concord was lost, friendship was lost, fidelity was lost, liberty was lost, all was lost. अब जाहिर सी बात है ऑल वाज लॉस्ट जो है सब खत्म हो गया है। तो ये क्या कर रहा है अब साहित्य, अब ये ऑल वाज लॉस्ट पहले तो नहीं लिखा स्टेटमेंट में, इसने अंत में लिखा है लिबर्टी वाज लॉस्ट। तो देखिए एक स्टेटमेंट जैसे जैसे जो चीज घटा है उसके साथ वो, अब जैसे मैं, मैं, मैं गया, मैं देखा, फिर मैं सो गया, तो ये क्या है, एक क्लाइमेक्स में आप बता रहे हैं, सीरीज को बढ़ते क्रम में बता रहे हैं, असेंडिंग ऑर्डर में आप सजा के लिख रहे हैं, इसलिए सारे एग्जाम्पल जो हैं वो क्लाइमेक्स के हैं, ठीक है ना।
आगे चलते हैं एंटी क्लाइमेक्स। देखिए एंटी क्लाइमेक्स का दूसरा नाम जो है वो बैथोज है, एंटी क्लाइमेक्स का ध्यान रखेंगे। और ये लिखा हुआ it refers to a figure of speech, ये ऐसे figure of speech को रेफर करता है in which statements gradually descend. Statement जो है धीरे धीरे ग्रेजुअली डिसेंड करता है, नीचे की ओर जाता है इन ऑर्डर ऑफ इंपॉर्टेंस, अनलाइक, लेकिन क्लाइमेक्स की तरह नहीं है, अनलाइक क्लाइमेक्स, क्लाइमेक्स की तरह नहीं है, ये उसका उल्टा है। ऑर्डर जो होता है वो डिसेंड कर रहा होता है। जैसे he lost his family, his job and his house plants. अब जाहिर सी बात है फैमिली खोया है, नौकरी खो गया है, अब उसका हाउस प्लांट्स खो गया है, तो ये स्टेटमेंट ये पहले आना चाहिए था कि उसका घर का प्लांट्स खो गया, आगे पीछे होना चाहिए था। I die, I faint, I fall. अब जाहिर सी बात है पहले थोड़ी मरेगा, पहले तो गिरेगा, फिर बेहोश होगा, फिर मर, मरेगा। तो ये स्टेटमेंट जो हो रहा है आप देख रहे हैं डिसऑर्डर में चल रहा है, ये डिसेंडिंग ऑर्डर में चल रहा है। He was rogue, liar and trickster. तो इस स्टेटमेंट को देखिए यहां पर कैसे लिखा गया है कि डिसेंडिंग ऑर्डर में है तो वो आपका एंटी क्लाइमेक्स है, और असेंडिंग ऑर्डर में है तो वो आपका क्लाइमेक्स में क्या नाम याद रखेंगे इसको, बैथोस के नाम से भी हम लोग जानते हैं, ठीक है ना। अगला आते हैं यूफेमिज्म। यूफेमिज्म के बारे में मैं ओरली आपको पहले बता देता हूं। यूफेमिज्म होता क्या है? यूफेमिज्म का मतलब हो गया कि जैसे कोई भी एक स्टेटमेंट जो डायरेक्टली किसी को रेफर किया जाए, किसी को बोला जाए, तो that that can be unpleasant, वो अनप्लेजेंट हो सकता है, वो उसे बुरा लग सकता है। यदि कोई आदमी लंगड़ा लूल्हा है और आप उसे डायरेक्टली लंगड़ा लूल्हा कह रहे हैं तो उसे शायद बुरा लग सकता है, लेकिन उससे ही कम अनप्लीजेंट, थोड़ा कम बुरा लगने वाला शब्द यूज करते हैं, जैसे हम लोग फिजिकल डिसेबल कर देते हैं तो हम समझ जाते हैं कि वो लंगड़ा है। यदि कोई अंधा है तो अंधा ना बोल कर सकते हैं, हम लोग बोलते हैं कि ही कांट सी, वो देख नहीं सकते, यानी कह सकते हैं मतलब लेस अनप्लीजेंट में दर्शाना है। ऐसे स्टेटमेंट जो लोगों को डायरेक्टली बोला जाए तो थोड़ा बुरा लग सकता है, इसलिए उस स्टेटमेंट को हम लोग क्या करते हैं, इनडायरेक्टली प्लेजेंट मैनर में लोगों के सामने प्रस्तुत करते हैं, उसे ही हम लोग यूफेमिज्म कहते हैं। देखिए अब इंग्लिश में क्या लिखा हुआ, when a state, when a sentence expresses, जब एक सेंटेंस एक्सप्रेस करता है क्या, an unpleasant event, idea, etc etcetera, यानी वो अनप्लेजेंट इवेंट आइडिया हो सकता है इन लेस अनप्लेजेंट मैनर, थोड़ा कम, कम अनप्लेजेंट करके उसको दर्शाया जाता है, तो वो यूफेमिज्म का एग्जाम्पल बनता है। अब एग्जाम्पल देखिए, he is a special child. अब जैसे डिसेबल को कह सकते हैं, यदि कोई मंद बुद्धि है तो हम उसको यदि हम पागल बच्चा बोले कि ये पागल बच्चा है तो बच्चे पे बुरा असर पड़ता है, तो इसलिए हम एक नया नाम देते हैं जो एक थोड़ा सा एक्सेप्टेबल है एटलीस्ट इन द सोसाइटी, जैसे he is a special child, तो हम समझ जाते हैं कि बात तो यहाँ पर मंद बुद्धि बच्चों को ही हो रही है, वो ऑटोमेटिकली जो लिसनर है he can understand what is being said to him, but the speaker uses a very special word, a very acceptable word.
To show disable is a special child which is less unpleasant. This is high and this high unpleasant, this is less unpleasant. तो देखिए we don't hire mentally challenge, यानी स्टूपिड को यानी बेवकूफ को हम यहां पर क्या नाम दे रहे हैं, मेंटली चैलेंज्ड। तो ये एक थोड़ा सा अच्छा बात है। He is always tired and emotion, यदि ड्रंक ना कह करके टायर्ड और इमोशन एक वर्ड लेते हैं जो उसी को दर्शा रहा है तो वो यूफेमिज्म है। You are becoming a little thin on the top, कि टकले को हम क्या कह रहे हैं, ऊपर से आप थोड़ा सा पतला हो रहे हैं, तो ये भी क्या है, यूफेमिज्म का एग्जाम्पल है। आगे देखते हैं पास्ड अवे फॉर डाई। अब जैसे मरने का ना बोल करके वो नहीं रहे, यदि मान के चलिए कोई व्यक्ति मर जाते हैं, जैसे मैंने कहा कि आपके दूर के एक रिश्तेदार थे जो अब नहीं रहे, ही पास्ड अवे, तो ये थोड़ा लेस अनप्लेजेंट। यदि वही बोल दें कि आपके एक दूर के रिश्तेदार थे जो मर गए, तो थोड़ा सा बुरा सा स्टेटमेंट बन जाता है। ऑन द स्ट्रीट्स, बेघर के लिए क्या यूज कर सकते हैं, जैसे मैं बोलूं कि आई एम होमलेस, तो आई एम होमलेस के जगह पर यदि हम बोलते हैं कि I am on the streets, तो ये एक यूफेमिज्म का एग्जाम्पल है। पोर्नोग्राफी के लिए यूज क्या कर रहे हैं, एडल्ट एंटरटेनमेंट। यदि पोर्नोग्राफी कहते हैं तो वो एक अभद्र शब्द माना जाता है, यदि हम एडल्ट एंटरटेनमेंट यूज कर रहे हैं तो थोड़ा सा बेहतर लग रहा है। Comfort women for prostitute, prostitute वेश्या को हम एक शब्द दे रहे हैं कंफर्ट वुमेन, तो वो आपका यूफेमिज्म है। बेरोजगार व्यक्ति को हम यदि बोलते हैं कि he is in between jobs, तो ही इज बिटवीन जॉब्स का मतलब क्या है कि वो बेरोजगार है। तो एक बेरोजगार ना बोल कर सकते कि बिटवीन जॉब्स, उसके बीच में ही है। तो ये सारे एग्जाम्पल जो हैं वो यूफेमिज्म के एग्जाम्पल्स में काउंट होते हैं। हम आगे चलते हैं। आज का हमारा जो बीसवां नंबर का है वो सर्कमलोकेशंस है। अभी सर्कमलोकेशंस क्या होता है मैं आपको ऐसी ओरली पहले बता दूं। ये एक ऐसा figure of speech है जो बातों को बहुत ही घुमा फिरा करके आपके सामने प्रस्तुत करता है, यानी सीधी बात को भी बहुत टेढ़े तरीके से घुमा फिरा फिरा करके आप तक रखने का तरीका ही सर्कमलोकेशंस कहलाता है। देखिए लिखा हुआ है, this consist of expressing some fact और idea in a round about way instead of stating it at once. यानी कह रहा है कि this consist of expressing some fact और आइडिया, कुछ फैक्ट और आइडियाज आपको ही दर्शा रहा होता है, किस मैनर में, in a round about way, यानी राउंड अबाउट वे यानी घुमा फिरा करके, इनस्टीड ऑफ किसकी जगह पर, instead of stating it at once, यानी सीधा एक बार में ना बोलने के बजाय वो और कई शब्दों को आपस में जोड़ जोड़ कर आपके सामने पेश कर रहे हैं, यानी कह सकते हैं बातों को बहुत ज्यादा घुमा फिरा कर। एग्जाम्पल देखिए, द व्यूलेस क्रूज of the air. अब देखिए द व्यूलेस जो होता है, व्यूलेस मतलब जो दृश्यलेस होता है, viewless couriers of the air, wind के लिए, हवा के लिए उसने इतना बड़ा स्टेटमेंट यूज किया है, सीधा हवा भी आप कह सकते थे, ठीक है ना। The statement of we was purely an effort, effort of imagination. Fiction को इतना बड़ा स्टेटमेंट बोल रहे हैं, the statement of is was purely an effort of imagination, इतना बड़ा स्टेटमेंट फिक्शन के लिए यूज किया गया है। तो काम की बात, जो मुद्दे की बात है, आप बहुत देर से इस्तेमाल करते हैं, बस आप बातों को घुमा रहे होते हैं तो वो सरकमलोकेशंस का एग्जाम्पल बन जाता है। बहुत कम एग्जाम में पूछा गया, खैर सीटेट में तो अभी तक नहीं पूछा गया, फिर भी आप इसकी जानकारी रखें। तो ये थे हमारे figure of speech. अब मैं आपको कुछ क्वेश्चन से रूबरू कराना चाहता हूं जो आपके सीटेट के प्रीवियस ईयर्स में वो सवाल पूछे जा चुके हैं। देखते हैं हम लोग आगे सवाल का है, देखिए यहाँ लिख दिया मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, वो खास करके जो figure of speech बेस्ड है, जो figure of speech के ही बेस्ड है, उसी के ऊपर ये आधारित है। आगे चलते हैं हम लोग। चलिए एक एग्जाम्पल है आपका जो आया है पेपर में, which literary device is used in the expression to do or die। देखिए डू और डाई एक्सप्रेशन आपको बताना है ये कौन सा figure of speech है। सबसे पहली बात कि figure of speech जो स्टेटमेंट है उसका हम जब भी चयन करेंगे तो मौजूदा चार ऑप्शंस के आधार पर ही हम करेंगे, उसी के आधार पर हम कर सकते हैं। तो वैसे यदि हम खास करके आपको बोले कि डू और डाई क्या है तो शायद आपके दिमाग में पीछे के कुछ एग्जाम्पल्स या परिभाषाएं आए और एक नया नाम दे सकते हैं, लेकिन फिलहाल हमें इन्हीं में से चुनना है कि ये कौन सा figure of speech है, डू और डाई। तो पर्सोनिफिकेशन तो है नहीं ये किसी प्रकार का। एजोनेंस में क्या होता है, हम लोग वोबल साउंड की बात कर रहे होते हैं। हाँ, एलिट्रेशन में हम लोग बात कर रहे होते हैं कि दो या दो से अधिक शब्दों के पहले अक्षर में कैपिटल कॉन्सोनेंट वर्ड का प्रयोग किया जाता है। तो फिलहाल अभी जो एग्जाम्पल है वो है आपका एलिट्रेशन। आप देख सकते हैं पर्सोनिफिकेशन में क्या होता है भाई, मानवीकरण होता है, मान, निर, सजीव निर्जीव चीजों को सजीव वाली क्वालिटी एट्रीब्यूट की जाती है, लक्षण प्रदान किए जाते हैं। एजोनेंस में क्या होता है, we just talk about vowel sound repetition, vowel sound का रिपीटेशन होता है। एलिट्रेशन में क्या होता है, एलिट्रेशन में कॉन्सोनेंट लेटर का रिपीटेशन होता है। और सिमिली में तो आपको बताया ही गया है कि the quality of A is compared with the quality of B on the basis of one point और सम पॉइंट। तो ये दोनों एग्जाम्पल्स तो नहीं हो सकता सिंपली, इसलिए सही एग्जाम्पल जो है वो एलिट्रेशन है। याद रखेंगे एलिट्रेशन इसका सही एग्जाम्पल है।
मैं यहाँ पर मार्क कर दे रहा हूँ, ये आपका एलिट्रेशन है। और ये पेपर में कब पूछा गया था? दिसंबर 2019 पेपर फर्स्ट और लैंग्वेज वन में ये पूछा गया था ये सवाल, ठीक है ना। देखिएगा आप, आपके पास यदि क्वेश्चन पेपर है तो आप प्लीज आप इससे मैच कर सकते हैं आप। दूसरा example, name of the figure of speech used in the valley of death. एक figure of speech आपसे पूछा गया है, वो क्या है? The valley of death. The valley of death, आप इसमें से किसका figure of speech, आप कौन से figure of speech का ये एग्जाम्पल है आप बता सकते हैं। फिर से बात करते हैं मेटोनमी। मेटोनमी में क्या होता है, हम एक सब्स्टिट्यूट वर्ड लेते हैं, तो ये एग्जाम्पल का हिस्सा नहीं है। सिमिली में क्या हो सकता है भाई, सिमिली में क्या होता है, हम किसी को कोई उपाधि देते हैं, किसी को एक नाम देते हैं, तो ये देखते हैं। सिमिली तो ये नहीं, सिमिली को पता है आपको, सिमिली में पूर्ण रूप से नाम नहीं दिया जाता है, उसे उसकी एक या कुछ क्वालिटी आपस में ट्रांसफर होती है, ये भी गलत है। सिनेकडकी तो a part to a whole and whole to a part को संबोधित करता है, ये भी नहीं है। तो ले देकर के सही एग्जाम्पल जो बन जाता है वो आपका मेटाफर हो जाता है। और ये जो एग्जाम्पल पूछा गया था आपसे, वो पूछा गया था सीटेट दिसंबर 2019 के फर्स्ट पेपर और लैंग्वेज वन में ये सवाल आपसे पूछा गया था, ठीक है ना। आप अगले सवाल की ओर चलते हैं हम लोग। देखिए यहां पर लिखा हुआ है the phrase like a shady grove, like a shady grove, ये आपसे फिर पूछ रहा है। ये पूछा कब गया था? सीटेट के दिसंबर के पेपर में 2018 के पेपर वन और लैंग्वेज वन में इसका प्रयोग किया जाता है। वैसे आपको पता होगा कि figure of speech के जो सवाल है वो लैंग्वेज वन में ज़्यादा पूछे जाते हैं, पेपर वन के लैंग्वेज वन में ज़्यादा पूछा जाता है, उन्हीं में से ये सब है। तो लाइक अ शैडी ग्रोव, क्या ये सिमिली है, क्या ये एग्जाम्पल ऑफ एलिट्रेशन है, क्या ये पर्सोनिफिकेशन है, क्या ये मेटाफर है? अब है कि आपको इन चारों की परिभाषा, यानी आपने सिमिली भी पढ़ रखा है, आपने एलिट्रेशन भी पढ़ रखा है, आपने पर्सोनिफिकेशन भी पढ़ रखा है और आपने मेटाफर भी पढ़ रखा है। अब आपको बताना है कि ये किसका एग्जाम्पल है। अब आप देखिए आसानी से लोग बहुत जल्दी लोग पहचान जाते हैं, कुछ लोग बहुत जल्दी बता देते हैं कि सर इसमें लाइक वर्ड का प्रयोग किया गया है तो जाहिर सी बात है ये सिमिली है। लाइक अ शैडी ग्रुप, उसको क्या कहा जाए कि एक ग्रुप का मतलब होता है स्मॉल ग्रुप ऑफ ट्रीज और प्लांट समथिंग। तो यहां पर जो है वो आपको इसका एग्जाम्पल जो बनता है वो आपका सिमिली होता है। अब याद रखेंगे ये 2018 के पेपर वन और लैंग्वेज वन में पूछा गया था, ठीक है ना। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट एग्जाम्पल पे।
कह रहा है the figure of speech use drink life to the lees, drink life to the lees, ये कौन सा figure of speech होता है आपको बताना है। लीस का मतलब एक तरीके से कुछ लिक्विड टाइप का होता है, इट्स लाइक आप कह सकते हैं छोटा सा वाइन वगैरह आप कह सकते हैं। तो ये ड्रिंक टू दी लीस आपको बताना है कौन सा figure of speech पे, क्या ये मेटाफर है, क्या ये पर्सोनिफिकेशन है, क्या ये एजोनेंस है, क्या ये सिमिली है, ये आपको बताना है। तो ड्रिंक लाइफ, जिंदगी को पीने की बात कर रहा है, टू दी लीस। यहां पर देखिए एक मानवीकरण किया जा रहा है, गौर से देखेंगे तो यहां पर ये मानवीकरण किया जा रहा है। तो according to me the right answer is personification. ये आपके पर्सोनिफिकेशन का एग्जाम्पल बन जाता है। और ये एग्जाम्पल पूछा गया था आपसे CTET सितंबर 2016 के पेपर वन और लैंग्वेज वन में। देखिए मेटाफर तो आप कह नहीं सकते हैं, एजोनेंस का कोई मतलब ही नहीं बनता है, सिमिली का प्रयोग किया नहीं गया है। तो आप देखिए कि ज़्यादातर क्या होता है, इन्हीं ऑप्शंस का प्रयोग ज़्यादा होता है, यानी ज़्यादातर मेटाफर या पर्सोनिफिकेशन ही ज़्यादा होते हैं, एजोनेंस ही होते हैं, हाइपरबोली होते हैं। तो कोशिश करें इन पे ज़्यादा फोकस करें। देख सकते हैं आप। अगले एग्जाम्पल की ओर चलते हैं। Which literary device has been used in hungry heart? आप बताना है आपको कि कौन सा figure of speech use किया गया है हंग्री हार्ट में। अब आप देखिए, अब यहां पर हो सकता है कि अब आपको बताना है क्या ये सिमिली है। सिमिली तो कहीं से दूर दूर तक नहीं हो रहा है। क्या ये एजोनेंस है? एजोनेंस भी नहीं है क्योंकि एजोनेंस वॉबल साउंड बेस्ड होता है। आयरनी क्या होता है? एक विडंबना होता है। देखिए यहां पर एलिट्रेशन का एग्जाम्पल आप लगा सकते हैं क्योंकि यहां पर एच कॉमन है और एक एच कॉमन है। और ये देखिए ऑप्शन में दिए गए ऑप्शंस के आधार पर ही हम डिसाइड कर पाए कि क्या होगा सही जवाब। इसलिए यहां पर जो सही जवाब है वो आपका एलिट्रेशन है। आप देख सकते हैं, कारण भी आपको जानना होगा और आप जब जब करेंगे तब तब आपको वो परिभाषा अपने आप याद आ जाएंगी क्या कारण है। तो हंगरी और हार्ट में पहला लेटर एच है, इसका दोनों का पहला लेटर एच है, इस कारण से इसका जो एग्जाम्पल जाएगा वो एलिट्रेशन के अंतर्गत जाएगा। और ये पूछा गया था सितंबर CTET के सितंबर 2016 पेपर वन और लैंग्वेज वन में पूछा गया था। आगे की ओर चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर। The poetic device used in the black as the pit from pole to pole. आपको बताना है कि ये कौन सा figure of speech है। क्या ये देखिए ऑप्शन हमेशा लगभग वैसे ही है, मेटाफर है, आयरनी है, सिमिली है और ये पैरेललिज्म होता है जो समानांतर होते हैं। तो क्या ये मेटाफर है? आप यदि एज वर्ड की बात करें तो एज वर्ड जो है आपको कुछ इशारा कर रहा होता है किसी खास figure of speech की ओर, और वो है आपका सिमिली। सिमिली आपका इस्तेमाल कर रहा होता है, ठीक है ना। आगे चलते हैं हम लोग, तो ये इसका एग्जाम्पल है सिमिली।
And your triumphs reach as far as night or day, the poetic device found in these words is a, आपको बताना है कि ये कौन से figure of speech का। आप देखिए पेपर जो है CTET के सितंबर 2014 पेपर वन और लैंग्वेज वन में पूछा गया एग्जाम्पल है। यहाँ पर भी आपके लिए क्लू छोड़ा गया था, वो क्या है आपको देखना है कि ये कौन सा figure of speech है। आप देख सकते हैं यहाँ पर एज वेज वर्ड का प्रयोग किया गया है और एज एज वर्ड जो है आपको क्या दर्शा रहा होता है, एक क्लू है जो कि आपको सिमली की ओर लेके जाता है। तो इसका जो एग्जाम्पल है वो सिमली है, गौर से देख लीजिएगा। अगले आते हैं आठ नंबर क्वेश्चन में है, the poetic device used in the line they sparkle like the ocean waves. ये they sparkle like the ocean waves, ये आपका स्टेटमेंट है, आपको बताना हाइपरबोली है, एग्जरेशन है, सिमली है या एलेगरी है। अब देखिए यहाँ पर भी आपके लिए स्टेटमेंट ने एक क्लू छोड़ दिया है, वो है आपका लाइक वर्ड। तो ज़्यादातर आपको सिमली के ही एग्जाम्पल्स आपके पेपर में पूछे गए, इसका मतलब ये नहीं खाली सिमली पढ़ के जाना है, कभी-कभी बदल भी देते हैं, इसलिए सिमली का एग्जाम्पल है। एन एग्जाम्पल ऑफ मेटाफर is, इसमें आपको बताना है कि मेटाफर का एग्जाम्पल कौन सा है। I want to be, मैं तुम बनना चाहता हूँ, if you rest upon the ground. अब मेटाफर क्या होता है, मेटाफर के बारे में आपको बता दिया गया है कि, कि आप कुछ बन, आप जो quality of a person is completely transfer to quality to the B, means the quality of one person is completely transfer to B. वो ए कुछ भी हो सकता है, व्यक्ति, पर्सन, स्थान, तो उसकी सारी क्वालिटी दूसरे को ट्रांसफर कर। जैसे यहाँ लिखा हुआ I will become the grass, मैं ग्रास बन जाऊंगा, मैं, मैं हूं लेकिन अब मैं क्या बन जाऊंगा, पूर्ण रूप से ग्रास। तो यही है आपका मेटाफर का एग्जाम्पल। ये पूछा गया था CTET जुलाई 2013 पेपर वन और लैंग्वेज वन में ये पूछा गया था सवाल। तो ध्यान से देख लीजिएगा, ये मेटाफर का एग्जाम्पल इसलिए बना क्योंकि मेटाफर का मतलब होता है किसी को रूप देना, एक उपाधि देना, इसलिए ये third number is the right answer. In the line hope is the thing with feathers. अब देखिए, अब है कि hope is the thing with feathers एक कविता है जो जिस कविता का ये, ये स्टेटमेंट है, उसका फिगर का ये, ये उस पोएम का पहला लाइन है, आप कह सकते हैं उसका शीर्षक भी है उस कविता का। और इसे जो लिखा था एमिली डिकिंसन्स ने लिखा था, एक कविता है और उनका ये पहला शीर्षक का नाम है। और मैं आपको बता चुका हूं कि एलेगरी होता क्या है। एलेगरी एक, मैं आपको बता दूं, ये सही एग्जाम्पल जो है वो अभी जाएगा एलेगरी में जाएगा, क्योंकि एलेगरी क्या होता है, जो किसी के शीर्षक को संबोधित करता है, उसके अंदर जो भी जितने भी सारांश हैं, जितना भी उसका जेस्ट है, वो सब उसमें संबोधित करता है। तो उस कविता का नाम जो था hope is the thing with the feathers. तो ये हैं एलेगरी के एग्जाम्पल्स और ये पूछे गए थे आपसे कब? CTET नवंबर 2012 पेपर वन और लैंग्वेज वन में ये सवाल पूछा गया था। आगे आते हैं हम लोग। I loved Ophelia forty thousand brothers could not with all their quantity of love make up my sum. आपको पता नहीं है फोर्टी थाउजेंड, जब भी एक बहुत ज़्यादा बड़ा नंबर का जिक्र किया जाता है, दस बार, बीस, पचास, हजार, लाख, तो वो सब सब एक बड़ा स्टेटमेंट कहा जाता है, बढ़ा चढ़ा करके बोला गया स्टेटमेंट माना जाता है। वो सारा जो एग्जाम्पल होता है वो हाइपरबली में एग्जाम्पल में आता है। और ये विलियम शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया एक नॉवल है, उसमें इसका जिक्र है, ठीक है ना। तो ये हाइपरबली का एग्जाम्पल माना जाता है। आगे आते हैं, और rhetorical question is asked. Rhetorical questions कब पूछे जाए? आप इसको इंटरोगेशन क्वेश्चन भी कह सकते हैं, जिसमें आपको कोई खासा जवाब की जरूरत नहीं होती है। For the sake of effect with no answer needed, आपको एक ऐसा जवाब जिसमें आपके आंसर्स की कोई खासा जरूरत नहीं होती, वो रेटोरिकल डिवाइस में काउंट होते हैं। इसीलिए आप इसका जो सही जवाब लगाएंगे वो लगाएंगे तीन नंबर। और देखिए मैंने यहाँ लिखवा दिया है कि ये सवाल कब पूछा गया था, ये नवंबर 2012 पेपर वन और लैंग्वेज वन में पूछा गया सवाल है, ठीक है ना। ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है। पिछली क्लास में जो हमने सवाल डिस्कस किए थे वो हमारे तरफ से दिया गया था, और आपको जब वो इसके क्वेश्चंस बनेंगे तो वो अलग क्वेश्चंस होंगे जो figure of speech आपके CTET में नहीं पूछा गया। ये फिलहाल सब पूछे गए सारे सवाल है, इसीलिए ध्यान से देखिए। तो ये आपका हो गया। और अगला सवाल है, an example of personification in the poem is. एक देखिए कुछ हम डायरेक्ट यहाँ पर कुछ सवाल नहीं पूछ पाए, क्योंकि कभी-कभी CTET में क्या होता है वो डायरेक्ट figure of speech पूछते हैं, लेकिन कहते हैं कि लाइन नंबर सेवन बताइए कौन सा figure of speech है, लाइन नंबर वन, तो उसके लिए फिर हमें पूरी पोएम की जरूरत पड़ जाएगी। इसलिए हमने वो एग्जाम्पल पिक किया है जिसमें हम बिना पोएम के ही आंसर्स बता सकते हैं। फिलहाल आपको बताना है कि इसमें से कौन सा एग्जाम्पल जो है वो पर्सोनिफिकेशन का हिस्सा हो सकता है। तो देखिए ये तो नहीं होगा, लाइक आ गया है तो ये तो सिमिली का एग्जाम्पल हो जाएगा। According to my point of view the side जो राइट आंसर होगा वो एलिसिट नेक्टर होगा। The right answer होगा एलिसिट नेक्टर, नेक्टर ये इसका सही एग्जाम्पल है। बाकी जो है वो पर्सोनिफिकेशन का हिस्सा नहीं बन पाता है। तो यहां पर आपने कुछ क्वेश्चंस देखे हैं, इससे संबंधित आपको क्वेश्चंस आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश की जाएगी। आज का ये चैप्टर जो है figure of speech यहीं पे खत्म होता है। अगले वीडियोस में हम लोग मेथड्स एंड अप्रोचेस के बारे में बात करेंगे। तब तक आप इन सब का रिवीजन करते रहें और कोई परेशानी हो तो अगली क्लास में हम आपसे पूछ लेंगे और इसको डिवाइड रिपीट करने की कोशिश करेंगे। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है ना। तब तक के लिए धन्यवाद।